मिस्टर नरेन कुमार काश्यर आपने मुझे राष्ट पती जी के अभीबाशन के धन्यवाद प्रस्ताव पर बोलने का अवसर दिया परंपुझ बाबा सहब डॉक्टर अंबेड करने भारत के समिदान के अनुच्छेद 87 में राष्ट पती जी के अभीबाशन के संबन्द में परावधान किया और आज हमें बाबा सहब डॉक्टर अंबेड करकर का एक कथन याद आता है जो बहुत मेतनूर है उन्होंने कहा था कि समिदान और कानून कितना ही अच्छा क्यों ना हो जब तक उस समिधान और कानून को लागू करने वालों की नियात अच्छी नहीं होगी तब तक उस समिधान और कानून का लाब देश की अंतिम पंक्ती के व्यक्ती को नहीं मिल पाएगा मौदेट 69 वर्सों की आजादी के अंतराल में जब हम भारत वर्स के अंतिम पंक्ती के व्यक्ती के विकास और उन्हती पर विचार करते हैं तो नतीजों से इस्तिती भयावय पैदा हो जाती है और ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि भारत के समिधान में अनुसुची जाती अनुसुची जन जाती को समाजिक आर्थिक और सेक्षिक रूप में आगे बढ़ाने के लिए आरेक्ष्ण की ववस्ता बाबा साथ डॉक्टर अंबेड करने दी और उम्मीद की थी कि देश का ये दलित वन्चित सोचि समाज रिजर्वेशन के आधार पर समाज के मुखधारा से जुड़ेगा वर्तमान सरकार में मा मही मुराच पती जी मोदे के अभी भाशन में इस बात की चर्चा की गई है कि सरकार इस बार बाबा साथ डॉक्टर अंबेड कर की 125 वी जैन्ती समिधान दिवस के रूप में मनाएगी आप डॉक्टर अंबेड कर साथ की 125 वी जैन्ती समिधान दिवस के रूप में मनाते हैं मनाएगे लेकिन उस समिधान का जो मूल तक है जो मूल आधार है उस पर सरकार का क्या नजरिया होना चाहिए कम से कम इसको भी तो इस पश्ट करिए मौदे आज भारत का दलित और भारत का आदिवाशी बहभीत है आतंकित है उसमें ऐस उरक्षा की भावना पैदा हो गई है बाद में टोपिक हैं मेरे पाफ़ मैं एस उरक्षा की भावना पैदा हो गई है किस बात की ईस उरक्षा है एजूकेसन प्रोपर नहीं मिल लुए उसको ईस उरक्षा है अम्पलाइम्मेंट में बराबर उनको अपर्चिन्टी नहीं मिल रही है उसकी भी असुरक्षा है और सबसे बड़ी असुरक्षा है महोदे कि आज आज उनके साथ कातलाना हमले हो रही है उनकी हत्या हो रही है पिछले सब्ता में लगातार ये मुद्दा उठा हमारी पार्टी की नेता आदर्नीय बहिंत कुमारी मैयवती जी ने बहुत वेदनाओं के साथ बहुत तकलीफ के साथ सदन के समक्स हैदराबाद केंद्रिय विश्विदाले के पी एच डी के छैत्र रोहित की आत्मत्या का मामला उठाया क्या मांग की थी हमारी नेता ने केवल छोटी सी मांग उन्होंने कहा था कि इस नहाइक जाँ चायोग में एक अनुसुची जाती का सदस्वी सामिल कर लो सबका साथ सबका विकास नारा सुनने में कहने में बहुत अच्छा लगता है सत्याधारी पार्टी के लोग ये नारा लगा कि अपनी फीट फीट थपताबा सकते हैं थपताबा लो जब अनुसुची जाती का व्यक्ति न्यायक आयोग में सदस्वी बनाने की मांग उठती है तो सरकार के काल पे जू नहीं रहेंती है उत्तर नहीं दिया गया सदन को गुम्रा करने की कोशिश की गई महोदय कैसे डेश कैसे करेगा भरोसा सबका साथ सबके विकास के नारे पर महोदय देश कैसे भरोसा करेगा साड़े पंदरे परसेंट सटूर काट बारत वर्ष में है उन पे अत्या चार हो रहा है उनकी हत्या हो रही है वो आत्मत्या कर रहे हैं और सरकार उनके नुमाइंदगों को उन जाच एजनसी में सामीर करने के लिए आज तक तयार नहीं है यह गटना एक नहीं है महुदे च्छे लोग च्छे व्यक्तियों को हैदराबाद की गटना में नामदर्ज किया गया उनके खिलाप F.I.R. हुई चालिस दिन का समय गुजरा है एक भी व्यक्ति ग्रफतार नहीं हुआ महुदे कैसे होगी दलितों की सुरक्षा कैसे होगा सबका साथ सबका विकास आज भी हमें कश्च के साथ कहना पड़ता पंजाब के अबोर में जो कुछ हुआ बहुदे अबोर पंजाब के अंदर एक दलित को हाथ पेर काट के उसकी हत्या की गई है निर्मा भट्या की गई सरकार हाथ पे हाथ रखके बैठी है सरकार के पास इन गंबीर घटनाओं पर नोटिस लेने का समय नहीं है सरकार के तरफ से लंबे लंबे बयान आते हैं लंबी लंबी बाते होती हैं कि हम इस वर्गों की सुरक्षा करेंगे हम स्वेप्ठी की बात करेंगे और महुदे मेरे पास भारत वर्ष में अनुसुचित जाती के लोगों पर अपरादी गटनाओं के सारे आंकड़े में आपके बीच में रख सकता हूँ और सदन अर देशित बात को समझ जाएगा के आखिर 79 वर्षों की आजादी में आज भी दलित और आदिवाशी भारत की अंदर अपने आपको ऐसुरक्षित मेसूस कर रहे हैं महुदे रिजर्वेशन किसी एक सियासी पार्टी का दिया हुआ ये अधिकार नहीं है अगर भारत के स्विधान में अनुसुची जाती अनुसुची जन जाती को आरख्षन का दिकार मिला है तो इसका एक मा तुसरे परंपुझ बाबा साहब डॉक्टर रम बेट कर गो जाता है उन्होंने दिया था ये अधिकार इसका पालन नहीं हो रहा है इस अधिकार की पूर्ती नहीं हो रही है बहुत सारे विभाग केंद्रियों विभाग बहुत सारे ऐसे हैं जहां आज भी कोटा पूरा नहीं है वर्तमान सरकार ने बहुत सारे विभागों को प्राइवेट सेक्टर में देने की बात की है आरक्षन की विवस्था को रिवू करने की बात की है कभी समिधान की समिक्षा का मामला उठता है सरकार को अपनी स्थिति स्पष्ट करनी चाहिए कि अगर वो बाबा साथ डॉक्टर नाम बेट करकी 125 वी जयंती मनाना चाहते हैं तो पिर समिधान की समिक्षा किसलिए कर रहे हैं पिर आरक्षन की समिक्षा क्यों करते हैं पिर आरेसेस के लोग इस आरक्षन की ववस्था पर सवाल क्यों उठाते हैं दोरा चैत्र और दोरी बात शायद अब देश इस पर बहुत भरोसा ना करे इसलिए इन मुद्दों पर भी इसलिए इन बातों पर भी राट पती जी के अभी बाशन में कुछ ना कुछ अंकित होना चाहिए था उबसभापती महोदे ततकालीन सरकार में भी और वर्तमान सरकार में भी हमारी पार्टी के नेता आदर्निय बेहन कुमारी मायवती जी ने दलितों के परमोशन में रिजर्वेशल का मुद्दा उठाया ततकालीन सरकार में राज सवा में वो बिल पास हुआ सम्विधान संसोदन का मामला था लोग सवा में जाके अटक गया एंडिय की सरकार बनने के बाद भी अनेकों बार हमारी पार्टी की ओर से ये मांग उठी के भारत वर्ष की अंदर करोणों दली समाज के ऐसे अधिकारी हैं करमचारी हैं जिनको परमोशन में रिजर्वेशन का हक मिलना चाहिए अगर ये सरकार सबका साथ सबका विकास देने का वायदा देती है तो लोग सबा में समविधार ससोधन कराके पर्मोशन में रिजर्वेशन देने का कानून बनाने में एक एतराज क्या है महोदे ये सारी चीजें ये सारी बाते ऐसी है जो अभी भी सरकार और सरकार के कारियों पर सवाल या निशान लगा रही है हमें भी मोखा मिला उत्तर परदेश में हमरी नेता को मोखा मिला चार बार उत्तर परदेश की मुख्मत्री बनने का और हमें इस बात का गारव है हमें इस बात के प्रसंत्ता है कि उन्होंने अपने चार साल के सासंकार में अनुस॥ची जाती की बात हो और यहां तक के सामन जाती के जो गरीब लोग है उनको भी अरक्षन देने में गुरेज नहीं किया उनको भी विकास की गती में आगे बढ़ाने में कोई गुरेज नहीं किया तो आधर ने मोदी सापस की सरकार को गुरेज क्यूं है क्यों नहीं इनके विकास की बात करते क्यों नहीं इनके अरक्षन की बात करते क्यों नहीं प्रोमोशन बे रिजर्वेशन का कानून पास करते उपसभा मती महोदे जी एक सच्चाई आपके माध्धम से संसा दर्देश के सामने और लाना चाहता हूँ 1933 में काका कालिर काया आयोग बना था बाबा साब डक्टर अम्बेटकर ने भारत के समिदान के अनुचे 340 में ये प्रोविजन किया था कि जो लोग आर्थिक और समाजिक सेक्षी रूप से पिछले हुए हैं ऐसे लोगों को चिन्नित किया जाएगा और पिछले समाज की सूची बनाकर उनको भी रारक्षन देने का लाब सरकारे दे सकेंगी 1933 में काका कालिर का आयोग बना 1955 में रिपोर्ट आई लेकिन आज तक उस पे कोई कारवाय नहीं हुई 1978 में बीपी मंडल कमिशन बना 1979 में रिपोर्ट सम्मट की और 1903 में में सुप्रीम कोट ने फैसला सुनाया कि बारत वर्ष के 52 प्रतिशत पिछली जाती के लोगों में से 27 परसर्ट रिजर्वेशन भारत के तमाम सूबों में मिलना चाहिए उब सभापती महोदय सुप्रीम कोट का फैसला 1903 में का है 27 परसर्ट रिजर्वेशन देने के संबंद में आज देश के सामने ये सच्चाई आ जाएगी कि सरकार चाहे तत्कालीन रही हो या मौजूदा सरकार और मैं चाहूँगा आपके माध्यम से कि सरकार की तरफ से जब जबाब आए तो महरबानी करके इस पर जबाबदी जीएगा उपसबाबदी महोदे जो आज देश के सामने इस्तिति इस पर ठो रही है उसके संबंद में मैं आप से कहना चाहता हूँ कि अभी तक हमारे देश में छे परांत ऐसे हैं छे परदेश ऐसे हैं जहां पर बैकवर्ड कॉमिटी के लोगों के लिए सूची बद ही नहीं किया गया है हूँ इस बैकवर्ड पिछडी जाती क्या होती है पिछडी जाती में कौन होगा छे परांत ऐसे हैं उसमें मेघाले भी सामिल है अरुचल परदेश भी सामिल है मिजोरम तिरपुरा सामिल है लक्षदीब नागा लेंड सामिल है उसमापती महोदे छे परांतों में आज तलक 27% OBC के लोगों को रिजर्वेशन देने के लिए जातियों को चिन्नित नहीं किया गया 23 साल गुजर गए छे परांतों में OBC की सूची नहीं बनी है जब देश में लोगसभा का चुनाव हो रहा था आधरन ये प्रधान मंत्री जी ने OBC होने का अपना एक प्रमान देश की जनता के सामने रखा था उसमापती महोदे मैं उनी प्रधान मंत्री जी से आपके माध्यम से रोध करना चाहता हूँ कि वो छे परांत के लोग सुप्रीम कोर्ट का फैसला जाने के बाद भी आज अरक्षन से वन्चित हैं दो उनको अरक्षन सबका साथ सबका विकास तभी हो पाएगा जब आप देश के सुप्रीम कोर्ट के आदेश की पालना करें और इतना ही नहीं महोदे हमारे देश में तेरे परदेश तेरे प्रांत ऐसे हैं के जिन तेरे प्रांतों में 27% Reservation से कम Reservation मिलता है 27% पूरा नहीं होता है कई पे 2% मिल आए कई पे 5 मिला है कई पे 14 मिला है मैं सरकार के संग्यान में लाना चाहता हूँ मैंने ये मामला पुर्षन के माध्धम से भी पूचा था कि बारत वर्ष की आधी से अधी काबादी रखने वाला ये 22 पृतीशत समाज आज बहुत दुखी है आज वंची थे वीपी मंडल कमिशन ने तै कर दिया सप्रीम कोट ने फैसला दे दिया फिर देश और प्रांतों की सरकार को क्या कटनाई है इनको 27 परसंट रिजर्वेशन देने में इसलिए उपसभा बती महोदे मैं आपके माध्यम से ये अपील करूँगा कि राष्ट पती जी के अभी भाशन में 52 परसंट पिछले वर्गों के 27 परसंट रिजर्वेशन को देने का कोई सक्त फैसला सरकार लेती है तो सायद भारत की आधी से आधी आधी से जादा आबादी को रहत मिल जाएगी महोदे केवल ये विशे है केवल ये विशे है एक सीमय तक ही सीमित नहीं है इससे आगे भी मैं आपके माध्यम से सरकार के संग्यान में लाना चाहता हूँ के केंद्रिय विश्विधाले बारत वर्ष के केंद्रिय विश्विधालों में 17,16,785 अधिकारी निक्त हैं OBC के केवल 43 सो है याली 27 परसेंट के मुकाबले केवल 11 परसेंट रिजर्वेशन मिलता है महोदे IIT में बारत वर्ष के अंदर 5,706 पद है OBC केवल 105 पद मिले है रिजर्वेशन का रेशो 1.84 परसेंट है 27 परसेंट नहीं 1.84 परसेंट इतनी बड़ी बही मानी इतना बड़ा धोका भारत की आदि से ज़्यादा अबादी के साथ सप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं मानोगे मंदल कमिशन की रिपोर्ट लागू नहीं होगी इसलिए मैं कहना चाहता हूँ महोदे के अभी अभी भाषन में और सरकार को अपने वरकिंग में अपने कमिटमेंट में कुछ ना कुछ नया जोड़ना पड़ेगा पिछले बीस सालों से जादा उतर परदेश की कस्ब निशा सही सत्रे जातियों को अनुसुचित जाती में सामिल करने का प्रधान सामिल करने की मांग उतर परदेश से उठ रही है लगातार धन्य परदर्शन हुए और हमारी परटी के नेता आदर्निय बेहन कुमारी मायवती जी ने चार मार्च दो हजार आठ को तत कालिन परदान मत्री जी को चिठी लिखकर इस बात की मांग की थी के उतर परदेश में कश्चम निशाद आदी जो सत्रे जातियां हैं जिनकी आर्थिक समाजिक इस्तिती दलीतों से भी बत्तर है इनको अनुसुची जाती में सामिल करने का विचार करना चाहिए और उनुने इस बात का सुझाओ भी दिया था कि जिस अनुपात में ये OBC की जाती अनुसुची जाती में सामिल होंगी उसी अनुपात में सडुल काश्च का रिजर्वेशल कोटा बढ़ना चाहिए रिजर्वेशल कोटे को बढ़ाने के सुझाओ के साथ सत्रे जातियों को अनुसुची जाती में सामिल करने का प्रस्ताव हमारी पार्टी की योड से उठा प्रंतु आस्तलक केंदर की सरकार ने महोदे उस पर कोई भी कारवाई नहीं की है आज हमारे कांग्रेश के मित्र को चले गए मैं उनको याद दिलाना चाहता हूँ कि 13 नमंबर 1985 को मावलेंकर सभागार नई दिल्ली में देश के पूर परधान मंतरी स्री राजीव गांधी जी ने इस समुदाय के साथ बैठक की थी उन्होंने चिंता व्यक्त की थी कि इस समाज को आर्थिक छेत्र में आगे बढाने के लिए कोई ना कोई ठोस नीती बनानी चाहिए 13 नवंबर 1985 का स्वर्ग्य राजीव गांधी जी का कमिंटमेंट पर आज कांग्रेस पार्टी ने अभी तक कोई काम नहीं किया उत्तर पृदेश में इस समुदाय की आबादी देड करोड से ज़ादा है आज देा करोड से ज़ादा ये गरीब लोग अपने अधिकार की बात कर रहे हैं अपने अरक्षन की बात कर रहे हैं सरकार मूघ्दरसत बनी हुई है इनके लिए किसी सत्था में कोई विचार नही किया जाता मैं चाहूंगा कि सरकार इस पर भी विचार करे महोदै सबसे बुरे हालात आज इनके साथ साथ धार्मिक और सजग समाज के लोगों के भी हैं मुसलिम हो चाहे बौदिष्ट हैं क्रिस्चिन हैं इसाई हैं आज उनकी हलत देखिए आज उनकी इस्तिती देखिए आ मुल्क हमारा गुलाम था मुसल्मानों की नौक्रियों में तादाद 30% से ज़्यादा हुआ करती थी आज उनेतर साल की आजादी नौक्रियों में तादाद घटकर केवल 3% रह गई है आदनिय नक्वी साहब आप भी सोचिये 33% से 3% पर आ गया है ये मुसलिम समाज और जिन में से आतंकवादी होते हैं कोई डाड़ी वाला टोपी लगा ले उस पर शक करना शुरू कर देते हैं लोग बारत के अंदर कुछ सियासी लोगों ने राजनेतिक लाब लेने के लिए इस मानटीज को लोगों को आज बहुत जादा भेके बातरवन में बुजानने के लिए मजबूर कर दिया है सासो से ज़्यादा दंगे पिछले दो वर्सों के कम से कमत अंतराल में आखी क्यों दंगे हो रहे हैं मुझफवा नगर हमारा उत्तर परदेश किस तरह से जला 56 से ज़्यादा लोग वहाँ पे मारे गए किस हाल में हम लोगों ने जिन्दगी बसर वहा कहां चली गई आज मानर्टीज के लोग अपने आपको एस्वचित महसूस क्यों कर रहे हैं इनके एजुकेशन के लिए परबंद क्यों नहीं करते इनके कॉलिज का परबंद क्यों नहीं करते इनको स्कॉलर्शिप क्यों नहीं दे थे इनकी आबादियों में बड़े कॉलि समाज बहुत जादा भैवीत और बहुत जादा चिंतित है सरकार को वास्तिक रूप से इनकी समस्षाओं के बारे में समाधान के बारे में सोचना चाहिए क्या सिक्षों के बारे में सोचना आपकी जुम्मधारी नहीं है अरे बारत के समीधान में हर धर मर जाती समुधाय की स सुरक्षा और विकास का वादा दिया गया लेकिन क्या हुआ 1984 में सिखों के साथ में क्या हुआ कतले आम हुआ उनके साथ में माउस सारे लोग मारे गए उनके घर जलाए गए उनके कारोबार को तभा कर दिया गया और अभी पंजाब के अंदर जो कुछ हुआ उसे कौन नहीं जानता पंजाब के अंदर सिखों के धर्म गरंथ को अप मानित करने की कोशिद गई गई एक जगे पर नहीं साथ जगे पर आंदोलन हुआ तो उन पे गोलियां चलती हैं उनकी हत्या होती है आंदोलन कारियों पर देज़़ों के मुगद में लगाय जाते हैं वैसे सिखों की आबादी बहुत घट गई है आपके माध्यम से संग्याल में लाना चाहता हूँ कि 1.9% उटा था 2001 में अब घट के 1.7% रह गया है अगर देशत का मौल पैदा होगा अगर ये सुरक्षित नहीं होगे आबादी भी घटेगी ऐस रख्षा की भावना भी इनके अंदर पैदा होगी इसलिए मैं चाहता हूँ कि सरकार को मुस्लिमों के बारे में सिखों के बारे में बादिष्ट के बारे में एसाईयों के बारे में भी बड़े दिल से फैसला लेना चाहिए हमारा देश दरम निश्क पेक्ष राष्ट है इसमें हिंदू राष्ट गोशित करने की बात करना देश के समिधान के अनुरूप नहीं होगी इस देश को हिंदू राष्ट बनाने की बात करना इस देश के संपरदाई सताने बाने को तोड़ने की बात होगी इसलिए उस्वबदी मोदे मैं आपके माध्यम से सरकार से ये कहना चाहता हूँ कि भारत वर्ष में संपर्दाई सद्भाव को तोड़ने की बात ना करिए भारत के समाज में वैमन शुदुश्मनी फैलाने की बात मत करिए हिंदू राष्ट गोशित करने का विचार ये समिधान के सम्मत नहीं है ये समिधान के विरुद है इसलिए ऐसे मामलों को उठा कर आप देशत का महौल ना पैदा करिए ये देश सब का है ये देश सब का रहेगा इस देश के अंदर किसी पार्ठी की सरकार हो सकती है लेकिस सब धर्मों को रहने का अधिकार हमरे देश में बाबास साब डॉक्टर अंबेड कर और देश के सईदों ने दिया है आप किसी समाज पर किसी जमात पर किसी विसेज समुदाय के लोगों पर आप देशत गाली करने के लिए इस तरह की बातों को नहीं उठा सकते महदे आज हमें किसानों के पृति चिंता करनी पड़ेगी आज हमें किसानों की समस्याओ को लेकर चिंता करनी पड़ेगी जब ये नई सरकार मोहदे अस्तित में आई थी तो सरकार के नुमाइंदों ने सरकार के नेताओं ने ये नारा दिया था कि हमारी सरकार कर सजल होने के बाद हम किसानों की उपज का देड़ गुना दाम देंगे महदे, किसानों को उनकी उपज का देड़ गुना दाम देने का वाइदा इसी सरकार के नेताओं ने किया था लोग सबाग के चुनाओं में सैलेंस प्लीज, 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 सिट डाउन Yes, carry on महदे, आज हमें इस बात का अफसोस है किसान की हमदर्दी, जिस किसान की उपज का सही दाम देने का वाइदा देश की सरकार ने किया था, आज वो वाइदा पूरा नहीं हो रहा है आपके माध्यम से सरकार के संग्यान में लाना चाहता हूं महदे कि जो धान सन 2013-2014 में 5000 रुपे कुंटल बिकता था ये नई सरकार की स्थाफना के बाद वो धान 1100 रुपे कुंटल बिका है किसानों के गन्ने का दाम, किसानों को नहीं मिल रहा है मिल मालिक पैमेंट नहीं करते यहों की फसल इस बार कम उपज रही है तपास की खेती का विनास हुआ है इसलिए मैं आपके माध्यम से सरकार के संग्यान में ये भी लाना चाहता हूँ कि ये किसान समू देश का बहुत बड़ा समू है इसको अनदाता भी कहा जाता है ये बारत की 70% आबादी के बीच में रहकर इस देश को मजबूत करने का काम करता है इसलिए इन किसानों की समस्याओं को भी आपको गंबीता से लेना पड़ेगा इसके अलावा महदे हमें आपके माध्यम से ये भी कहना है कि राष्ट पदी जी ने अपने अभी भाशन में 2022 तक हर भारत के आवास वीन विक्ति को मकान देने की बात कही है 2022 अभी दूर है लोग सबा का चुनाव उससे पहले 2019 में होना है फिर भी मैं ये कहना चाहता हूँ कि अभी तक सरकार की इस योजना पर क्या काम हुआ है सरकार ने इस संबंद में क्या कदम बढ़ा है इसकी जानकारी भी अगर सदन को मिलेगी तो शैद हम समझ पाएंगे कि सरकार का ये कमिटमेंट क्या देश के लिए सई साबित होगा और आज मुझे मुझे सरकार को सुझाओ देना है कि हमारी सरकार उत्तर परदेश में बनी आदरलिये बेहन कुमारी मायवती जी उत्तर परदेश की मुख मतरी बनी और आज हमें खुशी है इस बात की कि उन्होंने अपनी सरकार में काशी राम सहरी गरीब आवास योजना काशी राम सहरी गरीब आवास योजना उन्होंने उत्तर परदेश में लागू की और लाखों गरीबों को दो दो कमरों के पक्के मकान बनवा कर मुफ्त में देने का काम आदल ये बहन कुमारी मया वती जी ने अपनी सरकार में किया है कुछ ऐसी हो ज़ना बनाईए कुछ ऐसा काम करिए वादो केवल वैदो से काम नहीं चलेगा काला धन लाने की बात से काम नहीं चलेगा पद्रेलाग की बात कहने से काम नहीं चलेगा कुछ जमीन पर ठोस कदम उठाने पड़ेंगे कुछ जमीन पर ठोस काम करने पड़ेंगे इसलिए कुछ अच्छी नीतियों को लागू करने के लिए आप कोई ना कोई ठोस कदम उठाइए मौदे आतंकवाद देश की बड़ी समस्या है गुर्दासपुर की बात करें चाए पठान कोट की बात करें या जम्मू कश्मीर की बात करें आज तकलीफ है इस बात की कि नई सरकार के आने के बाद भी आतंकवादी घटनाओं में कोई कमी नहीं आई है आज भी हमरे देश का सहीद आज भी हमरे देश का सहीद इस बात की शायद उम्मिद रखता होगा कि जो उनके बाकी सहीद जो काम करते हैं जो जमान काम करते हैं कम से कम उन्हें इस दौर से ना गुजनना पड़े इसलिए मैं कहूंगा कि आतंकवाद के मुद्दे पे जो सपने जो वाइदे इस नई सरकार ने किये थे पाकिस्तान की आखों में आके डालने की बात करके आतंकवादियों को मूँ तोड़ जबाब देने की बात करके वो अपने मुद्दों पे कायम र जया है इसलिए इन बातों पर भी ध्यान देना पड़ेगा बेरोजगारी देश की बड़ी समस्या है पांच पांच करोड नोजमानों को रोजगार देने का वाइदा नई सरकार के मुखिया ने किया था लेकिन आज आज हमरे देश का नोजमान उस रोजगार को तलास करता है नोकरियां तलास करता है वो नोजमान जिसको सपने दिखाए गए थे रोजगार देने के संबंद में आज वो रोजगार रोजगार की तलास में है इसलिए मैं मैं आपके माध्यम से सरकार से ये मांग करूंगा कि जो वाइदे उन्होंने देश की जनता से किये थे नोजमानों को रोजगार देने के संबंद में अपने उस वाइदे पे भी काया हो और महदे अंतिम बात कहके अपनी माणी को विराम दे रहा हूं कि आज देश और दुनिया बारत के नेताओं पर एविस्वास पैदा कर रही है एविस्वास का इल्जाम लगा रही है और य नहीं है इसे मैं आपके मादगम से कहूंगा कि बहतर लोग तत्र के लिए देश और दुनिया में भारत का विस्वास जगाने के लिए भारत के एक सो पच्छी क्रोड़ लोगों में लोग तत्र की बहाली के लिए मेरी अपील है कि वाइदा वो करो भासर वो करो जिसको नि भी बात सको जनता के सामने कहके देश को गुमरा ना करो आपने मुझे बोलने का मोका दिया मैं आपका बहुत दिल से मश्कूर और बहुत धन्यवाद करता हूं जै भीम जै वारत थांकि वर्यमाट थांकि वर्यमाट